Yes, welcome to all of you, आप सभी लोग का स्वागत है। हम जो भी बात करेंगे प्रूफ के साथ बात करेंगे, फैक्ट के साथ बात करेंगे, साइंटिफिक तरीके से, लॉजिकल तरीके से बात करेंगे। ये khan sir हुए, इनको आप जानते ही होंगे। इनका अधिकतर वीडियो जो साइंस और टेक्नोलॉजी पे आधारित रहा करते हैं, उसमें कुछ जानकारियां जो सही रहा करते हैं उसको छोड़कर मजाक के साथ साथ जो है आपको गलत जानकारी, मिसकॉन्सेप्शन जो है दिए जा रहे होते हैं। हम लोग जो है इनका जो नया वीडियो है उससे शुरुआत करेंगे, जो कि इधर Iron Dome के बारे में रहा है। इसमें कई सारे मिसकॉन्सेप्ट, कई सारी गलत जानकारियां जो है दिए हुए हैं। तो हम लोग एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या वो जो गलत जानकारियां दी हैं टेक्नोलॉजिकल आधार पे और कुछ और आधार पे जो है। साथ में हम लोग उसका जो है एक तरह से बोले तो हम आपको एक सोर्स भी बताएंगे जिसमें आप उसका जो है क्रॉस चेक कर सकते हैं, आप उसको देख सकते हैं। और ख़ास बात तो ये कि आप राफेल का जो आपका ऑफिशियल जो वेबसाइट है और या उसका यूट्यूब चैनल है, आप वहाँ से भी इसको जो है देख सकते हैं। और उन और बहुत सारे वीडियो का कटिंग तो ये खुद जो है वहीं से लिए हुए हैं, लेकिन उसको खुद ही समझे नहीं हुए हैं। ये बात हम लोग आगे जो है प्रमाण के साथ जो है हम आपके सामने पेश करेंगे, ठीक है। विकिपीडिया जो कि एक ऑथेंटिक सोर्स का एक तरह से आप वेबसाइट बोल सकते हैं। फिर जो हम लोग स्टेटमेंट लेंगे जो कि एयर मार्शल अनिल चोपड़ा का एक्चुअली, और जो लास्ट जो है आप एक तरह से हुए, ठीक है, क्योंकि आप भी बहुत कुछ समझते हैं। यदि आपके सामने चीज़ों को, फैक्ट को रखा जाए लॉजिकल तरीके से तो आप अच्छी तरह से समझते हैं। और आप आगे चल करके देखिएगा कि नॉर्मली आप इनसे ज़्यादा अच्छा समझदार एक्चुअली, बस यही समझने का ज़रूरत है कि आप इनसे ज़्यादा अच्छा समझते हैं, ठीक है। तो हम लोग एक एक करके बात करेंगे। देखिए, जिस तरह से फेक न्यूज से बचना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, उसी तरह से गलत जानकारियां, मिसकॉन्सेप्शन, खास करके साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो है उससे बचना बेहद ज़्यादा ज़रूरी रहा करता है। आप लोग भरोसा रख करके नॉलेज की तलाश में एक्चुअली वीडियो देखा करते हैं, लेकिन आपके सामने कई सारे मिसकॉन्सेप्शन और गलत जानकारियां जो है दे दी जाती है। खास करके स्टूडेंट वर्क के लिए तो उनके फ्यूचर के साथ, उनके कैरियर के साथ खिलवाड़ हो चुका रहता है, क्योंकि वो उसी नॉलेज को लेकर के जो है कॉम्पिटिशन में बैठेंगे और सवाल यदि गलत करके आते हैं और वही सवाल पे उनका होना नहीं होना यदि फैसला था तो सपोज कर लीजिए क्या सिचुएशन उनके सामने जो है होने वाला, उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ हो सकता है ये नॉलेज यदि कॉम्पिटिशन में लगाएं तो। एक्चुअली हम लोग एक एक करके सारा बात करेंगे, बोले ना काफी लॉजिकल तरीके से, और हम लोग साइंटिफिक तरीके से सारा बातों को जो है सामने आपके रखेंगे। आप खुद डिसाइड करिएगा, आप बहुत समझदार हैं एक्चुअली, चीजों को आपके सामने लॉजिकली रखा जाएगा, आप खुद डिसाइड कर लीजिएगा एक्चुअली, ठीक है। तो देखिए, आप सोच सकते हैं कि फिर आप कौन है एक्चुअली। तो देखिए, मेरा जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन हाँ, हम आपको एक भरोसा देने के लिए, एक विश्वास देने के लिए हम आपको बस ये बताते हैं, बस थोड़ा सा जानकारी कि मैं इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग किया हुआ हूँ। मैं एक अच्छे कॉलेज से इंजीनियरिंग एक्चुअली किया हूँ। मेरा ब्रांच जो है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स रहा है, ठीक है।
और मेरा एचसीएल में जॉब था जो कि इंडिया का टॉप थ्री सॉफ्टवेयर कंपनी में से आते हैं, ठीक है। उस जॉब को छोड़ करके मैं एडवांस फिजिक्स जो है ग्रेजुएशन लेवल पे मैं फिजिक्स पढ़ाया करता हूँ। इतना जानकारी आपके लिए इसलिए दिया जा रहा है ताकि आप भरोसा कर पाइए कि हम साइंटिफिक तरीके से बात करेंगे, हम लॉजिकल तरीके से बात करेंगे, प्रूफ के साथ बात करेंगे और आपका साथ चाहिए ताकि आप आने वाले समय में गलत जानकारी और मिसकॉन्सेप्शन से आप बचिए एक्चुअली जो है, ठीक है। तो देखिए हम लोग कैसे स्टार्ट करेंगे, पहले हम आपको वीडियो दिखाएंगे एक्चुअली जो है, ठीक है। आप अच्छा से उस वीडियो को देखिएगा, उसके बाद हम लोग जो है बात करेंगे इसमें क्या-क्या गलत जानकारियां जो है दिया गया, हम आपके लिए बात कर रहे हैं, ठीक है। तो पहले आप वीडियो देखिएगा और उसके बाद जो है हम लोग जानकारी लेंगे क्या-क्या गलत जानकारियां जो है या मिसकॉन्सेप्शन जो है ये अपने वीडियो में दिए हुए हैं, ठीक है।
सिस्टम होता है इस इंटरसेप्टर का, जिसे हम बैटरी कहते हैं। बैटरी जो होती है मिसाइलों की एक ग्रुप होती है जिसको झोंपा कहते हैं बैटरी। इस बैटरी में ना इधर से देखेंगे तो चार लाइन दिखेगी, एक दो तीन चार, लेकिन ऊपर से देखेंगे ना तो पांच तो दिखेगा, एक दो तीन चार पाँच, तो चार इधर से पांच इधर से, यानी एक बैटरी में टोटल इनकी बीस इंटरसेप्टर मिसाइल होती है। इस इंटरसेप्टर मिसाइल को तामीर मिसाइल कहते हैं। तामीर मिसाइल ही जाके मारता है, लेकिन जो रडार पकड़ता है, कंट्रोल सिस्टम डिसाइड करता है कहाँ गिरेगा, और जो इंटरसेप्टर इसे ऑर्डर दिया जाता है, ये पूरे सिस्टम को हम Iron Dome कहते हैं। लेकिन मेन मिसाइल मारने का काम ये तामीर मिसाइल ही इसे मारने का काम करता है। Iron Dome की एक बैटरी में
तो देखिए पहले हम लोग देखेंगे कि बैटरी के बारे में क्या गलत जानकारी दी, उसके बाद फिर हम लोग सेंसर्स वगैरह और भी टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे। तो ये फोटो आप एक्चुअली जो है देखे होंगे वो इस्तेमाल किए हुए हैं। ये फोटो जो है वो नॉर्मली जो कट पेस्ट किए हुए गूगल वाले इमेज से एक्चुअली किए हुए हैं, ठीक है। आ, ये इसका जो मेनली सोर्स जो है वो राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम है जो कि बीबीसी में आपको पब्लिश किया हुआ है, आप नीचे में देख रहे होंगे। कोई ज़रूरी नहीं कि आप इसके वेबसाइट पे एक्चुअली जाइए, आप गूगल पे भी टाइप करिएगा एक्चुअली जो है israel एयर डिफेंस सिस्टम ऐसे करके जो है तो आपको मिल जाएंगे ये इमेज खोजिएगा तो, ठीक है। तो देखिए वो इसको लाए, कॉपी पेस्ट जस्ट कर तो लिए, इसको पढ़ दिए, जस्ट इसको पढ़ दिए, लेकिन वो खुद भी नहीं समझे कि बैटरी एक्चुअली जो है क्या रहा करता है। वो बार बार जो है इसको बैटरी बता रहे हैं एक्चुअली जो है, जबकि ये पूरा तीनों यूनिट जो आपको रहा करता है, ये तीनों यूनिट, ये तीन जो डिफरेंट डिफरेंट यूनिट देख रहे हैं, ये तीनों को मिला करके बैटरी एक्चुअली बोलते हैं, ठीक है। और वो बार बार जो है ये मिसाइल फायरिंग यूनिट को ही बैटरी बोले जा रहा है, ठीक है। ये मिसाइल फायरिंग यूनिट एक्चुअली, ये लॉन्चर एक्चुअली रहा करता है, ठीक है। देखिए बैटरी का तो पहले आप दिमाग में से वो बात हटा दीजिए, नॉर्मली जो आप बैटरी जो आप इलेक्ट्रिसिटी वाला वो बात नहीं है, ठीक है। ये जो पूरे तीनों यूनिट रहते हैं ना, इसको मिला करके हम लोग बैटरी बोला करते हैं। देखिए पहले बातों को समझिए, ये जो रहा करता है, ये जो बैटरी तीनों यूनिट, इसमें तीन आपको जो है एक तरह सेक्शन हुए मेजर जो है, ये एक पहला जो आपको रहा करता है वो डिटेक्टिंग एंड ट्रैकिंग रडार रहा करता है, जिसको आप रडार यूनिट एक्चुअली जो है बोल सकते हैं, ठीक है।
दूसरा जो इंपॉर्टेंट यूनिट रहा करता है वो battle management and weapon control unit, जिसको आप नॉर्मल रूप से कंट्रोल यूनिट बोल सकते हैं। फिर जो लास्ट ये वाला जो यूनिट आपको रहा इसको मिसाइल फायरिंग यूनिट बोलते हैं, ठीक है, जिसको आप लॉन्चर ही बोल सकते हैं। और इसी में इंटरसेप्टर रहते हैं या बोल सकते हैं वो तामीर रहता है जिससे लॉन्च होता है। जब कंट्रोल यूनिट ऑटोमेटिकली रूप से एक्चुअली जो है जब उसको ऑर्डर करता है इंस्टेंटेनियसली फायर होता है एक्चुअली जो, ठीक है। तो ये तीनों मिला करके जो तीनों यूनिट है इसको मिला करके हम लोग बैटरी बोलते हैं। और ऐसा ही सिस्टम जो है कई जगह पे जो है देश में लगाए हुए हैं, सबको मिला करके जो है Iron Dome एक्चुअली हम लोग बात करेंगे एक्चुअली, ठीक है। देखिए पहले तो आप ये जान लीजिए कि जो इसका रडार यूनिट रहा करता है वो डिटेक्ट करता है कोई खतरा एक्चुअली, कोई मिसाइल वगैरह दुश्मन तरफ से आ रहा है तो उसको डिटेक्ट कर लेगा, उसको ट्रेजेक्टरी उसके पाथ वगैरह का जानकारी ले लेगा, ठीक है, तुरंत रिस्पॉन्ड करवाएगा एक्चुअली कंट्रोल। कंट्रोल यूनिट जो रहा करता है, हाँ ये वाला जो डेवलप किया हुआ ना एल्टा कंपनी के द्वारा डेवलप किया गया, जो कि israel का डिफेंस कंपनी है, ठीक है। और जो ये कंट्रोल यूनिट है ना ये राफेल के लिए बनाया गया था, ठीक है, राफेल के लिए बनाया गया था। कौन बनाया था? एम्प्रेस्टा नाम का जो है कंपनी बनाया था, एम्प्रेस्ट सिस्टम जो है वो बनाया था एक्चुअली। और ये सॉफ्टवेयर कंपनी, कैसे भारत में अपना जो है सॉफ्टवेयर कंपनी एक्चुअली, ठीक है, जैसे आपका टीसीएस हो गया, इन्फोसिस हो गया, एचसीएल हो गया और भी कई सारे। तो इसी तरह से जो है ये कंट्रोल यूनिट का अधिकतर जो डिजाइन किया हुआ है वो एम्प्रेस्ट सिस्टम जो है एक्चुअली जो सॉफ्टवेयर कंपनी एक्चुअली वो बनाई किसके लिए? राफेल के लिए। और ये कंट्रोल यूनिट काफी एडवांस एक्चुअली, फुल्ली ऑटोमेटेड एक तरह से जो है, लेकिन फिर भी आदमी उसमें रहते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि आदमी उसमें नहीं रहते हैं, ठीक है, मैनुअली भी कुछ काम होता है, लेकिन अधिकतर काम उसमें जो है फुल्ली ऑटोमेटेड। अब सोचिए ना कब रॉकेट आएगा किसको क्या पता है, ठीक है, कितना स्पीड में आ रहा है, कब आ जाएगा, और क्या वो धीरे धीरे आता है, तुरंत इंस्टेंटेनियस होना चाहिए ना, तो मशीन तुरंत उसको ऑटोमेटिकली नॉर्मली डिटेक्ट करता है, ठीक है। आदमी का कुछ और पर्पस के लिए जरूरी रहता है, लेकिन ये अधिकतर इसका पोर्शन जो ऑटोमेटेड रहा करता है, ठीक है। तो ये डिजाइन किसके द्वारा किया गया, किसके लिए बताया, ठीक है। और ये जो यूनिट है ये पर्टिकुलरली रूप से जो है राफेल के द्वारा जो है ये डिजाइन किया हुआ है, जो कि मिसाइल फायरिंग यूनिट है, जिसमें इंटरसेप्टर जो है वो आपको रहते हैं, तामीर रहा करते हैं। तो ये यूनिट मिसाइल फायरिंग यूनिट है जिसको आप लॉन्चर बोलते हैं एक तरह से, ठीक है। और ये तीनों यूनिट मिला करके इसको हम लोग बैटरी बोलते हैं, ठीक है। ये तीनों यूनिट का नाम जो है वो डिफेंस के रूप से जो है उसको बैटरी बोला जाता है। देखिए आप एक नॉर्मल रूप में हम आपको समझा रहे हैं। देखिए अब ऐसा ही इस बैटरी का जो सेक्शन है इसको नॉर्मली जो है आप एक जगह से दूसरे जगह जो है ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल करके, हेवी ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल करके एक जगह से दूसरे जगह ले जाते हैं। तो मान लीजिए जैसे ये israel हुआ या ये कोई एरिया है जिसका बचाव आपको करना है, जैसे देश का जो है, ठीक है, तो वैसा जो यूनिट है एक्चुअली इस तरह का यूनिट कई सारे जो है अलग अलग पॉइंट पे जो है लगा दिए, कोई एक जगह पे नहीं लगा, अलग अलग पॉइंट पे जो है इसको रक्षा करने के लिए एक तरह से जो है लगा दिए गए इस पोर्शन। समझिएगा अब आपको, ठीक है, बातों को, बहुत सारी चीजों को तो रक्षा करने के लिए लगा दिया गया इसको जो है। अब को इस तरह अब देखिए इसका कोई भी एक जो आपको रहा, ठीक है, जो बैटरी रहा, इसमें तीन मेजर पोर्शन है, यही वाला मेजर पोर्शन, ठीक है, और ऐसा ऐसा जो है कई सारे जो है देश के अलग अलग जगहों पे एक्चुअली, ठीक है, जैसे israel है तो अपने अलग अलग जगहों पे जो एक्चुअली इसको रखा हुआ रहता है, ठीक है। अब कोई कोई मान लीजिए बाहर से कोई खतरा एक्चुअली मिसाइल के रूप में या और भी कोई खतरा एक्चुअली अचानक इंटर करता है तो तुरंत उसको जो है एक तरह से डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है। तुरंत यहां से निकला या यहां से निकला, रॉकेट जो है फायर किया और उसको डिस्ट्रॉय कर देगा। तो देख रहे हैं इस एरिया को जो है, ठीक है, इस कंट्री को, इस देश को जो कि israel आपका एक तरह से हुआ, ठीक है, इसको एक कवच दे रहा है, एक शील्डिंग दे रहा है, एक प्रोटेक्शन दे रहा है। कोई भी चीजें, कोई रॉकेट, कोई भी मिसाइल, कोई भी तरह का चीजें यदि इस पे जाने का कोशिश कर रहा है बिना परमिशन का, तो क्या होगा एक्चुअली, उसको तुरंत ये फायर करेगा, ठीक है, जो इसका फायरिंग एक्चुअली होगा। तो ये जो सिस्टम है ये एक प्रोटेक्शन दे रहा है, ठीक है, इस तरह का प्रोटेक्शन हुआ ना, इसलिए इसको हम लोग जो है IRON Dome बोलते हैं। IRON Dome बोलने का मतलब ऐसा नहीं कि सोचिए कि आयरन रखा हुआ है या लोहा का कोई कवच बना हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। एक मजबूत एक तरह से सुरक्षा देता है, कवच देता है, ठीक है, जो कि आप हेमिस्फेरिकल रूप में आप ऐसा जो है कि इमेजिन कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि कुछ रखा हुआ है, ये जो है ना इस तरह का, ठीक है, कि कुछ भी होगा तुरंत उसको फायर करके डिस्ट्रॉय कर देगा, तो एक कवच दे रहा है ना इस तरह का, इसलिए इसको हम लोग IRON Dome बोलते हैं। मजबूत टाइप का कवच है, इसलिए हम लोग इसको IRON Dome बोलते हैं, ठीक है। इसका ऐसा नहीं कि हाँ लोहा लगा हुआ है और गुंबद वगैरह है, ऐसा नहीं, नाम दे दिया गया है शील्डिंग के लिए एक्चुअली जो है, ठीक है। और ऐसा ऐसा यूनिट जो है बोले ना कि जैसे एक यूनिट में ये तीन, ये जो एक बैटरी जो हुआ इसमें तीन यूनिट आपको रहा करेंगे, और इसी तरह का जो है नॉर्मली कई सारे यूनिट जो है अलग अलग जगह पे जो है लगे हुए हैं, ठीक है, लगभग दस के आसपास माना जाता है कि लगा हुआ, और ये पूरा सिस्टम एक IRON Dome की तरह जाना जाता है एक्चुअली, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट पहले आपको मालूम रहना चाहिए कि IRON Dome का मतलब क्या हो रहा है, क्या बोलने का वो मतलब, एक तरह से फ्रेजल टाइप का वर्ड इस्तेमाल किया गया, उपमा टाइप का दिया गया कि मजबूत शील्डिंग के लिए वर्ड को इस्तेमाल किया गया, ठीक है। और ऐसा ऐसा बोले ना कि ये मिला करके जो एक यूनिट हुआ और इसमें कितने, ये तीन एक तरह से मेजर यूनिट रहते हैं इसमें, इस वाले में, और इस पूरे को ही हम लोग जो है बैटरी बोलते हैं। तो ऐसा ऐसा जो है समझिए कि सिस्टम कई सारे लगे हुए हैं और हर एक में जो है तीन यूनिट, आप ऐसे करके समझ सकते हैं। कई सारे तो एक सुरक्षा कवच दे दिया एक्चुअली, और इसी सुरक्षा कवच को जो है हम लोग नॉर्मली रूप से जो है एक नॉर्मल बोलचाल के भाषा में उसको IRON Dome बोलते हैं। ऐसा नहीं सोचते हैं कि इसमें कोई लोहा वगैरह जो है रखा हुआ है, गुंबद वगैरह, ऐसा नहीं सोचते हैं। तो क्लियर है? तो देखिए बैटरी के बारे में कितना गलत जानकारी जो है दी। तो हम लोग बोले ना कि सारा बातें जो है एक एक करके पूरा साइंटिफिक तरीके से लॉजिकल रूप से जो है बात करेंगे। तो बैटरी के बारे में गलत जानकारी दी, ये बैटरी नहीं है, ये मिसाइल फायरिंग यूनिट है, ये लॉन्चर है एक्चुअली जिसमें इंटरसेप्टर रखे रहते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग बैटरी नहीं बोलते हैं, इसको मिसाइल फायरिंग यूनिट बोलते हैं। ये पूरा मिला करके जो सिस्टम बना, ठीक है, इस पूरे सिस्टम को आप या यूनिट को आप बोल सकते हैं क्या हो गया, ये इसको हम लोग जो बैटरी बोलते हैं, जिसका मेजर यूनिट जो है ये सब आपको unit, radar unit, control unit और ये मिसाइल फायरिंग यूनिट। क्लियर है? ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि सेंसर के बारे में कितना गलत जानकारी दी है, ठीक है। सेंसर के बारे में जो कि आजकल ये नॉर्मल चीजें हो गया, उसके बारे में कितना गलत जानकारी दी है, ठीक है।
आएगी तो इसके पीछे एक फ्रेगमेंट में सेंसर लगा हुआ है जिसमें टुकड़ों में बारूद भरा हुआ है। छोटे
सेंसर में बारूद भरा होता है, मतलब सेंसर ही ब्लास्ट कर जाता है। अजीब अजीब सा जानकारियां जो है दे चुके रहते हैं, अजीब अजीब सा जानकारियां दे चुके रहते हैं। आप लोग भी जो है सेंसर्स वगैरह के बारे में नॉर्मली रूप से जानते होंगे। एक्चुअली सेंसर आए दिन उसका रोल हम लोग जो है देखते हैं। नॉर्मल जो सेंसर रहा करता है, जैसे आ, आप गेट खुलता है, सपोज करिए कोई मॉल वगैरह में जाते हैं, देखते हैं आसपास में ही जाते हैं, गेट खुल चुका रहता है एक्चुअली जो है, ठीक है। फिर जो है आप मोबाइल जो आप एक तरह से जो यूज करते हैं, गेम वगैरह जब खेलते हैं, देखते हैं आप इधर उधर करते हैं तो रिस्पॉन्ड करता है, या स्क्रीन को आप इधर करते हैं एक तरह से तब भी रिस्पॉन्ड करता है। ये सब जो है सेंसर की वजह से होते हैं, सब नॉर्मल सेंसर एक्चुअली जो है लगे हुए रहते हैं। इसमें जो सेंसर एक्चुअली लगा रहता है, किसमें, जो इंटरसेप्टर मिसाइल है एक्चुअली जो उसमें जो सेंसर एक्चुअली जो तामीर मिसाइल है उसमें जो सेंसर लगे हुए रहते हैं वो ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक सेंसर एक्चुअली लगे रहते हैं, ठीक है। अब आपके दिमाग में <clears throat> ये सब बातें उठ रहा होगा कि ये, ये क्या एक्चुअली हम बोल दिए, तो हम थोड़ा सा इसके बारे में भी हल्का जानकारी आपको जो है देंगे। तो देखिए इसमें जो लगा रहता है, पहले तो ये क्लियर कट जान लीजिए कि इस मिसाइल में जो है, जो तामीर मिसाइल है एक्चुअली, जो इंटरसेप्टर एक्चुअली, उसमें कौन सा सेंसर लगा रहता है, वो ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक सेंसर लगे रहते हैं। ये किस पे काम करता है एक्चुअली, ये इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इफेक्ट पे काम करता है। अब आपको थोड़ा सा लगेगा कि अजीब अजीब सा बात जो है टर्म बोले, देखिए जो टर्म है उसी के बारे में ना बोलेंगे, जो टर्म है उसका नाम तो वही रखेंगे, कुछ और उसका जानकारी दे देंगे, ठीक है, ऐसा तो नहीं करेंगे। और कॉन्सेप्ट को भी हमको बरकरार रखना होगा तो हम कॉन्सेप्ट को समझाएंगे आपको जो, ठीक है, नॉर्मल रूप से थोड़ा समझाएंगे। देखिए ऐसा नहीं करेंगे वो khan sir वाले सिचुएशन में जो है कि समझाने के लिए जो है कुछ का कुछ जो है मिसकॉन्सेप्शन दे दिए, कुछ का कुछ अर्थ निकाल दिए, कुछ का कुछ बोल करके शायरी सुना करके चले गए, ये सब चीज़ें जो है नॉर्मली नहीं करेंगे, ठीक है। जैसे उन तो khan sir जो है नॉर्मली उनको कोई माउस यदि समझाने के लिए बोले सपोज कर लीजिए, और कोई कंप्यूटर वगैरह सपोज कर लीजिए कि नहीं देखा हो या उसे अवगत नहीं है, तो माउस को चूहा बता देंगे एक्चुअली जो है, ठीक है, चूहा बता करके उसी पे एक्सप्लेनेशन करेंगे, दस तरह का मसालेदार कुछ एग्जाम्पल एक्चुअली और जो है मजाक करेंगे और कुछ शायरी बोलते हुए आगे बढ़ जाएंगे एक्चुअली। लोग भी सामने सुनेंगे और जो मान लीजिए माउस के बारे में नहीं जानते, इनकेस सपोज कर लीजिए बहुत सारे ऐसे वर्ग हैं जो कंप्यूटर वगैरह नहीं देखे, मतलब या पहले नहीं देखे थे, ठीक है, तो वैसे सिचुएशन में समझिए कि माउस का जानकारी यदि कोई चूहा के बारे में बोल करके निकल जाए तो क्या बातें रहता है, सामने वाला नहीं देखा इसलिए सुन लिया और उसको एक्सेप्ट कर लिया भरोसा रहने की वजह से। तो ऐसा काम सिंपल शब्द बनाने के चक्कर में नहीं रहना चाहिए कि आप पूरा कॉन्सेप्ट कहीं जो है दिस दैट कर दे, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब जो चीज जो है जिसके लिए इस्तेमाल हो रहा है उसको बहुत अच्छी तरह से और उसी सेंस में समझाना रहता है, ठीक है। तो देखिए हम आपको एक नॉर्मल रूप से हम आपको पहले बता दे रहे हैं कि नॉर्मली ये सेंसर्स क्या होते हैं, ये ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक सेंसर्स क्या होते हैं, ठीक है, ये इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इफेक्ट क्या होता है, हम हल्का सा जानकारी दे दे रहे हैं, ठीक है। देखिए जो ये इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इफेक्ट रहा करते हैं ना, ये एक तरह से वैसा इफेक्ट है जिसमें change in optical properties of material, कोई मटेरियल है उसका ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज में यदि बदलाव आता है, किसके वजह से, लाइट के वजह से या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के वजह से, ठीक है, तो ये इफेक्ट जो रहता है इसी को हम लोग इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इफेक्ट बोलते हैं। और इस तरह का बदलाव यदि आता है तो इसको कोई सेंस करने वाला, डिटेक्ट करने वाला सेंसर होना चाहिए, वही सेंसर को हम लोग ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक सेंसर बोलते हैं। इसका ज्यादा डिटेल जो है फोटोनिक्स वगैरह में जो है पढ़ना रहता है। हम आपको एक सिंपल वे में बताएं एक्चुअली कि सेंसर जो है इसी को सेंस करता है। कौन? ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक सेंसर जो है, एक तरह से देखिए तो आसपास के वातावरण में यदि किसी तरह का चेंजिंग आ रहा है तो उसको जो है नॉर्मली या उसका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन में किसी तरह का वो चेंजिंग को डिटेक्ट कर रहा है या लाइट वगैरह में किसी तरह का चेंजिंग को डिटेक्ट कर रहा है, उस चेंज को तुरंत नॉर्मली वो रिस्पॉन्ड करेगा और इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट करके दूसरे मशीन को जो एक्चुअली भेज देगा, दूसरे इलेक्ट्रॉनिक मशीन को जो है, ठीक है। सेंसर आप समझ सकते हैं कि एक ऐसा डिवाइस होता है, नॉर्मल रूप से समझिए कि सेंसर एक ऐसा डिवाइस है जो कि आसपास के वातावरण में किसी भी तरह का चेंज एक्चुअली हो रहा या किसी चीज़ों को डिटेक्ट करता है एक्चुअली जो है, तो तुरंत जो है नॉर्मली उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदल करके किसी और मशीन के पास भेजता है। और वो मशीन डिजाइन क्यों, क्या करना है, गेट खोलना है, सायरन बजाना है या एक्सप्लोड करा लेना है, ठीक है। तो इसमें जो सेंसर्स लगे रहते हैं, किसमें एक्चुअली जो इंटरसेप्टर जो रहते हैं उसमें जो सेंसर लगे हुए रहते हैं वो ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक सेंसर लगे हुए रहते हैं, ठीक है। और वो अपने आप को क्या करता है एक्चुअली, वो सपोज कर लीजिए जो रेडिएशन एक्चुअली इमिट कर रहा था ना, जो रेडिएशन इमिट कर रहा था, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो इंटरसेप्टर इमिट करता रहता है, यदि उसके आसपास के वातावरण में, ठीक है, उसके आसपास के वातावरण में कोई दुश्मन का रॉकेट या कोई खतरनाक ऑब्जेक्ट यदि गुजर रहा है, ठीक है, तुरंत उसको सेंस करेगा, ठीक है, और एक्सप्लोड करा लेगा, ठीक है। तो एक्सप्लोड करा लेगा तो सेंसर क्या किया, वो कुछ ऐसे मैकेनिज्म के पास सिग्नल को भेजा जो कि तुरंत ऑटोमेटिकली जो एक्सप्लोजन करा देता है, जिसका डिटोनेशन जो मैकेनिज्म होता है, जो एक्सप्लोडिंग मैकेनिज्म जो रहा करता है, वो प्रॉक्सिमिटी फ्यूज के आधार पर रखा हुआ रहता है, ठीक है। तो सेंसर क्या किया, सेंस किया, क्या किया सेंस, जो आसपास में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो एक तरह से इमिट हो रहे थे उसके द्वारा जो है उसमें किसी तरह का बदलाव को डिटेक्ट किया जो कि दुश्मन के रॉकेट वगैरह से या मिसाइल वगैरह से हो सकता है, और तुरंत जो है वो सिग्नल जो है इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट करके जो है कुछ इंस्ट्रूमेंट को दिया जो कि एक तरह से जो है उसका मैकेनिज्म जो है डिटोनेशन मैकेनिज्म जो प्रॉक्सिमिटी फ्यूज के आधार पर वो एक तरह से एक्सप्लोड कर देता है, ठीक है, जिसको ये खान जी जो है नॉर्मली फाड़ लेना या फोड़ लेना बोलते, चलो कोई बात नहीं उस तरह से बोले तो ठीक है। लेकिन बात यह है कि नॉर्मली या बीच में देखे होंगे कि शायरी भी सुना गए और एक्चुअली जो आगे बढ़ गए। तो देखिए ये सब चीज़ें नॉर्मली ठीक है अपने जगह पे, लेकिन बात यह है कि इसके चक्कर में आप लोगों को गुमराह करके आगे बढ़ जा रहे हैं, मजाक किए, शायरी कुछ सुनाए और आगे बढ़ गए, ठीक है। एक तो मिसकॉन्सेप्शन दे रहे हैं, उसके बाद तब तक आदमी कॉन्सेंट्रेट नहीं हो रहा है या कोई क्रॉस चेकिंग नहीं, और मजाक करके आप पे लोग भरोसा कर रहे हैं, मजाक करके आगे बढ़ गए, ठीक है। तो ये चीज़ें अच्छा नहीं रहता एक्चुअली, ठीक है। तो हम आपको एक नॉर्मल रूप में बताएं कि सेंसर क्या होता है, या ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक सेंसर क्या है, और ये इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इफेक्ट क्या है, और ये जो लगे रहते हैं उसमें यही सेंसर लगे रहते हैं। ये सब आपको जानकारियां ज़्यादा महत्वपूर्ण है, खास करके जो कॉम्पिटिशन्स वगैरह देने वाले हैं उनके लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन ये नॉर्मल जानकारी है, छोटा जानकारी है, ठीक है। बहुत सारे लोग आप लोग में से जानते भी होंगे, नहीं भी जानते होंगे तो हम हल्का सा एक्सप्लेन जो है कर ही दिए। बाकी जो है आप अच्छे से जो है आज आपके पास इंटरनेट वगैरह टेक्नोलॉजी, आप अच्छे से इसको स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। बस सोर्स आपका जो है ऑथेंटिक रहना चाहिए, ठीक है। अच्छे वेबसाइट पर जाके, ऑथेंटिक वेबसाइट पर जाकर के रीडिंग करते हैं, जहाँ मर्जी वहाँ नहीं एक्चुअली कर लेते हैं, जो मर्जी वो वीडियो नहीं देख लेते हैं, ठीक है। वैसा देखते हैं कि वो ऑथेंटिक, क्योंकि आपके दिमाग में जो है नॉर्मली जो इंफॉर्मेशन बढ़ रहा है वो गलत नहीं होना चाहिए, वरना क्या है ना, अच्छे चीजों को सीखने में वो रोकने लगेगा आपको जो है, ठीक है। तो हम लोग आगे फिर देखेंगे कि क्या और भी आगे ये गलत किए हैं एक्चुअली, ठीक है, क्या इतना गलत मिसकॉन्सेप्शन जानकारियां जो है ये रखते गए, आगे तो हद ही तोड़ दिए एक्चुअली जो है, ठीक है।
बैलिस्टिक मिसाइल बड़ी मिसाइलों को भी काउंटर करने के लिए सोचता है, क्योंकि बड़ी मिसाइलों को काउंटर करने के लिए इससे पॉसिबल नहीं है, इसलिए ये एरो मिसाइल का यूज़ करता है। ये एरो मिसाइल जो है, एरो मिसाइल, इसकी दो कैटेगरी होती है, एरो टू और एरो थ्री। ये बैलिस्टिक मिसाइल को मारता है। इसको देखिए ये बहुत भयानक है, तो बड़ा मिसाइल को मारने के लिए बड़ा चाहिए और बड़ा रडार लगाया गया इसका। ये भी बहुत लंबा मारता है, ये भी लगभग 100 से 150 किलोमीटर में मार करता है। इसका ऑफिशियली मतलब israel ने कभी इसका बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया, जिस वजह से इसका मतलब डाटा जो आता है वो अनऑफिशियली ही आता है। तो एरो टू और एरो थ्री जो है, ये ऐसा नहीं सोचिएगा कि डेविड स्लिंग से ज़्यादा दूर तक मारेंगे, जितना डेविड स्लिंग मारता है उतना ही ये भी मारेंगे। ये ऐसा नहीं सोचिएगा कि डेविड स्लिंग से ज़्यादा दूर तक मारेंगे, जितना डेविड स्लिंग मारता है उतना ही ये भी मारेंगे।
जितना डेविड स्लिंग मारता है उतना ये भी मारता है, और यही मारने के चक्कर में ये कई लोगों का मार चुके होते हैं, उनका भविष्य, उनका कैरियर। एक एक मार्क्स इंपॉर्टेंट रहा करता है, एक एक क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहा करते हैं कॉम्पिटिशन्स में। इसमें भी ये कई सारी जानकारियां जो है ये गलत दिए हैं। ये बैलिस्टिक मिसाइल के बारे में गलत जानकारी दी है, ठीक है। उसके बाद डेविड स्लिंग के बारे में और एरो टू और थ्री के बारे में गलत जानकारी दी है, और कुछ गलत जो एक तरह से धारणाएं जो है एक तरह से दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए हम लोग एक एक करके जो है देखेंगे। बैलिस्टिक मिसाइल जो है ये बोल रहे हैं बड़ा सा मिसाइल एक्चुअली भयानक वाला मिसाइल जो है उसको बैलिस्टिक मिसाइल बोलते हैं। ऐसा नहीं है, जो टेक्निकल टर्म है उसका मीनिंग को डिस्ट्रॉय नहीं करना होता है। बैलिस्टिक मिसाइल हम एक नॉर्मल रूप में बोल रहे हैं, बाकी जो है आप उसको डिटेल में पढ़ सकते हैं आप अलग अलग जगह। बैलिस्टिक मिसाइल जो रहा करते हैं वैसे मिसाइल को हम लोग बोला करते हैं जिसका पाथ जो है वो बैलिस्टिक एक्चुअली है, ट्रेजेक्ट्री जो है बैलिस्टिक एक्चुअली है। अब देखिए आपको लगेगा कि फिर तो बैलिस्टिक वाला बात नहीं क्लियर हुआ। देखिए कोई भी मिसाइल को सपोज कर लीजिए जब हम लोग एक तरह से इजेक्ट करते हैं, ठीक है, थ्रो करते हैं, ठीक है, हम आपकी तरफ नहीं कर रहे हैं। जैसे ये आपका जो है सपोज कर लीजिए कोई मिसाइल को जो है थ्रो किया जा रहा है, ठीक है, तो उसका पाथ जो है इस तरह का जो होता है ना एक्चुअली जो है, ठीक है, इस तरह का जो ट्रेजेक्ट्री एक्चुअली हो रहा है, ठीक है, इस तरह का जो ट्रेजेक्ट्री है इसको हम लोग जो है क्या बोला करते हैं, इसको बैलिस्टिक ट्रेजेक्ट्री बोलते हैं। तो जो मिसाइल रहा करता है, जो बैलिस्टिक मिसाइल रहता है, ठीक है, जो कि एक तरह से दुश्मन के तरफ दागा जाता है, या आप बोल सकते हैं कि दुश्मन के तरफ से दागा गया, और उसका जो काउंटर एक्चुअली करते हैं, ठीक है, उसका जो काट निकालते हैं बैलिस्टिक मिसाइल का, उसको एंटी बैलिस्टिक मिसाइल बोलते हैं, ठीक है। तो खैर वो तो एक अलग बात है। हाँ, अब ये जो है कि बैलिस्टिक जो एक्चुअली मिसाइल रहते हैं, ठीक है, तो बैलिस्टिक बोलने का मतलब यही रहता है कि उसको जो है इस तरह से थ्रो किया गया, थ्रो इन द सेंस मशीनी थ्रो रहता है, ठीक है, इस तरह से उसको कुछ मशीन के द्वारा जो है थ्रो किया गया है ताकि उसका पाथ जो है कैलकुलेट करके इस तरह से जो है डिजाइन किया हुआ है कि वो दुश्मन का या किसी पर्टिकुलर जो टारगेट किया हुआ है, ठीक है, वहां पे जाकर के क्या हो एक्चुअली जो है वहीं पे जाकर के हिट करे या एक्सप्लोड करे, ठीक है। कुछ दूर तक कैलकुलेट किया रहता है, बाकी उसको अंडर द ग्रेविटी एक्चुअली जो है उसको छोड़ दिया जाता है ताकि वो दुश्मन के एरिया में जाकर के जो है वो डिस्ट्रक्शंस कर पाए। तो वो बैलिस्टिक मिसाइल, ऐसा नहीं कि भयानक टाइप का बड़ा टाइप का, ऐसा नहीं, बैलिस्टिक ट्रेजेक्ट्री होना चाहिए, ठीक है, बैलिस्टिक ट्रेजेक्ट्री होना चाहिए, कहने का मतलब ये। उसके बाद जो आपको ये जानकारी दे रहे हैं, ये ग्राफ जो ये फिगर जो एक्चुअली है ये देखे होंगे, उसमें जो है लिए हुए हैं, ठीक है। वो उसको ले तो चले हैं जो कि कोरा से एक्चुअली है, कोरा से एक्चुअली है नहीं, आप जो है इमेज पे बोले ना, गूगल में टाइप करिएगा ना एक तरह से जो है israel डिफेंस या एयर डिफेंस ऐसे करके जो है, तो बहुत सारे इमेज वगैरह फोटो वगैरह से मिलेंगे, उसमें देखिएगा ये भी वाला इमेज होगा एक्चुअली, ठीक है, जिसका सोर्स एक तरह से देखिए तो ओरिजिनली जो सोर्स है वो कोरा से, लेकिन आप उसको नॉर्मल गूगल पे टाइप मारिएगा वहीं से आपको मिल जाएगा। हम लोग मेन टॉपिक पे एक्चुअली आते हैं, ठीक है। ये आपका Iron Dome का कवरेज है जो कि आप देख सकते हैं कि जो इसका जो शील्डिंग या प्रोटेक्शन एक्चुअली वो सत्तर किलोमीटर के आसपास में, ठीक है, मतलब इसका जो ऑपरेशनल रेंज है वो इस तरह का दिया हुआ। अब देख सकते हैं कि डेविड स्लिंग और एरो टू और थ्री के बीच में काफी ज्यादा एक तरह से जो दूरी करके जो है दर्शाया हुआ, ठीक है। ये नॉर्मली रूप से आप लोग भी समझ सकते हैं ग्राफिकल जो रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। और ये क्या बोले जा रहे हैं कि जितना डेविड स्लिंग मारता है उतना ही जो है ये भी मारता है, ठीक है। अजीब अजीब बात जो है एक्चुअली बोलते रहते हैं। तो देखिए एरो टू और थ्री का जो ये कंपेरिजन कर दिया डेविड स्लिंग के साथ, वो गलत कंपेरिजन किया हुआ है। नॉर्मली आप जो है आप वेबसाइट वगैरह पे जाकर के देखिएगा तो एरो थ्री का जो ऑपरेशनल रेंज एक्चुअली जो रहते हैं वो 2000 किलोमीटर के आसपास में रहते हैं, जो कि विकिपीडिया वगैरह पे देखिएगा तो 2400 किलोमीटर के आसपास रहते हैं, ठीक है। तो थोड़ा बहुत एरर चलता है, दो परसेंट पाँच परसेंट, ये थोड़ा बहुत एरर चलते हैं नॉर्मली जो है, क्योंकि चलो कोई बात नहीं, लेकिन ये जो जानकारी कि जो डेविड स्लिंग जितना मारता है उतना ही ये भी मारता है, ये गलत जानकारी। देख रहे हैं कि एरो थ्री वगैरह का जो है रेंज जो है काफ़ी ज़्यादा रहा करता है, ठीक है। वो एक्सो एटमॉस्फेरिक कैटेगरी में एक्चुअली आया करता है, एक्सो एटमॉस्फेरिक काफ़ी ऊंचाई पे जाकर के वो वार कर सकता है, उसका ऑपरेशनल रेंज जो रहता है नॉर्मली अब 2000 किलोमीटर, या आप विकिपीडिया वगैरह पे देखिएगा तो 2400 किलोमीटर इसी सब के आसपास में जो है वो रहा करता है, ठीक है। तो एरर होना भी चाहिए तो थोड़ा बहुत ना एक्चुअली, ठीक है, एक एकदम बहुत ज़्यादा अंतर रख करके बोल दिया जाए, ठीक है। तो ये जानकारी। फिर उसके बाद फिर जो है आ, इसके बारे में बताया गया कि इसका मतलब यूज़ नहीं है, इसका ऑफिशियली जो है डेटा नहीं है, दिस दैट जो बहुत सारी बात बताएं। देखिए ये ऑपरेटिव है एक्चुअली, ठीक है, ये ऑपरेटिव है, ठीक है, ये ऑपरेशनल एक्चुअली है, ठीक है, ये ऑपरेशनल है। आप जो है विकिपीडिया पे जा सकते हैं, ठीक है, एरो के बारे में जानकारी आप लीजिएगा। ये 2017 से ही प्रेजेंट है एक्चुअली, और इसका कैटेगरी जो कि आप वहां देखिएगा exo atmospheric hypersonic anti ballistic missile actually रहा करता है, ठीक है, ये हाइपरसोनिक इसका स्पीड एक्चुअली रहा करता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं क्या क्या जानकारी एक्चुअली जो है वो दे देते हैं, ठीक है, क्या क्या जानकारी दे देते हैं, अजीब सा।
निकलती है वो आती है तीस लाख रुपए में, और लोगों की जान को बचाने के लिए। और इंटरसेप्टर मिसाइल का कंसेप्ट होता है कि दो दो मिसाइलों को एक साथ मारा जाता है, क्योंकि अगर मान दियो एक तो मिसाइल 90 डिग्री पे निकल गई तो दूसरी वाली उसको जाके इंटरसेप्ट कर दे। तो अगर हमास एक ठो कासिम रॉकेट मारता है तो हमास का एक कासिम रॉकेट आता है तीन सौ, तीन, सॉरी, तीन लाख में, और इनका एक इंटरसेप्टर आता है तीस लाख रुपया में, और दो दो छोड़ना पड़ता है, यानी उनके तीन लाख के लिए इनको साठ लाख रुपया खर्चा करना पड़ता है।
तो देखिए ये साइंटिफिक जानकारी या टेक्निकल जानकारी तो गलत दिए ही, साथ में जो है ये जनरल भी कुछ जानकारी जो है वो गलत दी है, काफ़ी पुराना एक्चुअली जानकारी जो है दे दी है, ठीक है। ये आपको बता रहे थे एक्चुअली कि एक इंटरसेप्टर का जो तामीर मिसाइल का जो दाम है एक्चुअली 30 लाख के आसपास है, ठीक है, और दो इस्तेमाल होते हैं तो दो इस्तेमाल होते हैं तो इसे 60 लाख का एक्चुअली रहा, ठीक है, दो का बताएं, ठीक है, और एक का जो है 30 लाख बताएं, ठीक है, जबकि ऐसा बातें नहीं, वो पुराना आंकड़े एक्चुअली हम बताएंगे एक्चुअली इसके बारे में भी कि पुराना आंकड़ा है 2016 का एक्चुअली जानकारी। सोचिए किस तरह का जानकारी सामने जो है परोस देते हैं एक्चुअली। रिसर्च रखा हुआ है नाम khan GS रिसर्च करके जो है, वो रिसर्च तो छोड़िए, रिसर्च वाली बात वो तो नॉर्मली कॉपी पेस्ट भी अच्छा से नहीं कर पाते हैं, उसका भी जानकारी सही से वो नहीं जुटा पाते हैं एक्चुअली जो है, ठीक है। नाम रख देने से बड़ा भ्रामक स्थिति जो है एक्चुअली क्रिएट होते हैं, काफ़ी एक तरह से लोग भरोसा करते हैं और अलग अलग जानकारियाँ जो गजब गजब जो है जानकारियाँ जो दिए रहते हैं, खास करके जो लोग कॉम्पिटिशन में इस्तेमाल करेंगे सब जानकारी क्या होगा पता नहीं। तो देखिए हम आपको जो एक्चुअली जानकारी दे रहे हैं वो फिलहाल में ही जो है इंडियन एक्सप्रेस में जो है इंटरव्यू में दिए गए थे, ऐसा नहीं सोचना है कि अखबार में इंटरव्यू में दिया गया था, और वो इंटरव्यू देने वाले कौन थे, वो एयर मार्शल अनिल चोपड़ा थे, ठीक है, जो कि डिफेंस के एक तरह से एक्सपर्ट है एक्चुअली, ठीक है। तो वो जानकारी जो दी है सटीक, और इधर का ही है, आप टाइप मारिए ना एक्चुअली, जो टाइप मारिएगा तो आपको जो है मिलेगा, ठीक है। आप टाइप मारिए कॉस्ट ऑफ तामीर ऐसे करके जो तो आपको जानकारी मिले। इसमें वो जानकारी दी है कि नॉर्मली जो है इसका प्राइस जो है फिलहाल में जो है वो डॉलर एटी थाउजेंड डॉलर है एक्चुअली। इसको आप नॉर्मली रूप से कैलकुलेट करिएगा तो लगभग 58 लाख के आसपास में एक मिसाइल का, मतलब एक इंटरसेप्टर तामीर का जो है वो उतना प्राइस आया करता है एक का, तो डबल करिएगा तो इसका दुगना हो जाएगा, ठीक है। तो सोचिए कितना जानकारी जो है वो गलत दी है। और जो एक आपका जो रहा करता है जो यूनिट, जो बैटरी एक्चुअली रहा करा, ठीक है, उसका तो करोड़ों में एक्चुअली चला जाता है, ठीक है। और जो इंटरसेप्टर, एक इंटरसेप्टर का जो खान जी जो है नॉर्मली जो है गलत जानकारी जो दी है, 2016 का आंकड़ा एक्चुअली जो है पेश कर दिए थे, ठीक है, जो कि एक इंटरसेप्टर का दाम जो है 30 लाख उस समय था, ठीक है। लेकिन फिलहाल में जो एक्चुअली वो एक्चुअली उसका दाम जो है वो 58 लाख के आसपास में है। कुछ कुछ लोग तो नॉर्मली जो डिफेंस एक्सपर्ट एक्चुअली है, खास करके अमेरिका वगैरह में जो लोग इसको लिए हैं एक्चुअली बोलते हैं कि इसका प्राइस और हायर भी हो सकते हैं एक्चुअली जो, ठीक है। तो सोचिए एक का दाम में क्या जानकारी गलत दी, फिर आप समझिए कि आप डबल करिएगा तो क्या जानकारी गलत हुआ एक्चुअली जो, ठीक है। तो वो एक्चुअली कहाँ से दिए एक्चुअली, देखिए हुआ क्या है, ठीक है, आ, जो विकिपीडिया पे एक्चुअली है ये जानकारी जो है रखा हुआ है फोर्टी थाउजेंड डॉलर एक्चुअली जो है, जिसको आप अभी के फिलहाल में आप जो उसको एक तरह से कन्वर्ट करिएगा इंडियन रुपीज में तो वो 30 लाख के आसपास में आपको आ जाएगा। लेकिन उसके बगल में आप देखिएगा 2 और 3 करके जो है लिखा हुआ होगा, आप उस पर क्लिक करिए हल्का से, या वहां पे माउस लेके जाइए, वो आपको आंकड़ा देगा कि आंकड़ा का ये जो जानकारी दे रहे हैं किस समय का एक्चुअली है, तो आपको मालूम चलेगा कि ये 2016 का है। सोचिए 2016 का जानकारी रखा हुआ है और ये भी वो नहीं समझ पाए एक्चुअली कि वो बगल में एक्चुअली जो है क्यों दिया हुआ है। 2 और 3 जो इस तरह का देखते हैं ना दिया हुआ रहता है विकिपीडिया वगैरह में, तो इन्फॉर्मेशन दिया रहता है। विकिपीडिया भी चाहता है इन्फॉर्मेशन एकदम स्वच्छ एक्चुअली रहे, इसके वजह से जो है वो सारा रेफरेंस आपको देता है। 2016 का, जून 2016 का है वो आंकड़ा था जो वो पेश कर दिए एक्चुअली, ठीक है, जिसमें आप कैलकुलेट करिएगा ना, डॉलर को बदलिएगा ना इंडियन रुपये में तो वो आएंगे, लेकिन वो 2000 मतलब 30 लाख के आसपास आएंगे, लेकिन वो 2016 का आंकड़ा एक्चुअली, ठीक है। अभी का जानकारी जो है, जो हम आपको बताएं कि जो अनिल चोपड़ा जो दिए हुए थे अभी का वो जानकारी एक तरह से जो है, ठीक है। तो सोचिए वो क्या एक्चुअली जो है वो करते रहते हैं, ठीक है, वो क्या रिसर्च करते हैं, वो कॉपी पेस्ट करते हैं। ये बात तो जो है अच्छी तरह से वो लोग जो काफ़ी ज़्यादा समय जो है एक तरह से तकनीकी रूप से बिताते हैं उनको अच्छी तरह से समझ में आता होगा एक्चुअली, ठीक है। लेकिन वो उस पर भी नॉर्मली खुद ही समझते नहीं, उनके जितने भी अधिकतर जो इसमें जो बनाए हैं ना वो मतलब जो है Iron Dome पे जो खान जी जो बनाए एक्चुअली, ठीक है, आप उसमें अधिकतर जो वीडियो वगैरह जो है एक्चुअली वो राफेल वाले जो ऑफिशियल चैनल है एक्चुअली है ना, ठीक है, राफेल एडवांस डिफेंस वाला जो चैनल है एक्चुअली जो israel वाले का, ठीक है, उसमें का वो वीडियो लिया, आप उस जरूर जाइएगा, ठीक है। हम इसलिए नहीं बोल रहे हैं नॉर्मली जो है कि खान जी ऐसा, ऐसा नहीं, ठीक है, आप सीखने के लिए Iron Dome के बारे में और भी अलग अलग टाइप का जो है एयर डिफेंस मैकेनिज्म को सीखने के लिए आप उस वेबसाइट पर एक्चुअली जरूर जाइए। कौन सा वेबसाइट, जो कि वेबसाइट में मतलब जो चैनल है एक्चुअली वेबसाइट भी उसका तो उस पर भी जा सकते हैं, लेकिन आपको वीडियो चाहिए ना तो वीडियो नॉर्मली जो है वो राफेल वाले पे जो है वो आपको मिलेगा, जो कि israel वाला जो रहता है उसका ऑफिशियल चैनल पे, और उसी का वीडियो कट करके एक्चुअली जो है वो लिए, और नॉर्मली वो खुद ही नहीं समझ पा रहे हैं, ठीक है, कि क्या क्या एक्चुअली, बस वो एक अजीब सा सिचुएशन क्रिएट करने के लिए बस सामने दिखा दिए, जो लोग नहीं जानता उसको लग रहा हो क्या क्या जो है सामने रख दिए एक्चुअली, किस किस तरह से चल रहा है, ऐसे टकरा जा रहा है, जबकि वो वीडियो वहाँ का कटिंग किया हुआ था, ठीक है। तो खैर इससे मतलब नहीं कि ये लिए लेकर के जो, लेकिन हम आपको बता रहे हैं कि आप जो है अच्छा से जाइए, थोड़ा सा आपको जो है इंग्लिश वगैरह का हल्का सा जानकारी, ज़्यादा नहीं, हल्का सा जानकारी आपके पास जो अच्छा रहना चाहिए, और हम मानते हैं कि आपके पास है, बोले ना आप khan sir से ज़्यादा समझदार है, यही तो आपको समझना है एक्चुअली, ठीक है। तो आप जाइए और उसमें जो है उस चीज़ को आप देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए कुछ मोमेंट्स है जिसमें khan sir जो है कई सारी गलत जानकारियां आपके सामने रखे। हमने जो भी बात किया आपको फैक्ट के साथ, प्रूफ के साथ, और आप उसको क्रॉस चेक कर सकते हैं। आप खुद बोले ना कि आप अच्छी तरह से जो है जानकारी जुटा सकते हैं, हम तो सारा चीज सामने पेश कर दी, बाकी आप जो है आराम से जो है डिसाइड कर सकते हैं एक तरह से जो, ठीक है। ये मोमेंट्स देखिए जिसमें वो बैटरी के बारे में गलत जानकारी एक्चुअली दे रहे हैं, और यहाँ पर तो सेंसर के बारे में ही गलत जानकारी दे रहे थे। सेंसर का वो स्पेलिंग तक जो है गलत लिखे हुए, ई आर लिखे हैं जबकि ओ आर होता है, ठीक है, आप देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन सेंसर के बारे में गलत जानकारी देना ये गलत बात है एक्चुअली, ठीक है। उसके बाद इसमें इसमें भी एक अजीब सा जानकारी आपको लगेगा बड़ा सुनकर के ऐसे, इसमें बता रहे हैं एक्चुअली कि सी डोम का जो है नाम, जो सी एक्चुअली लिखा उसका नाम इसलिए पड़ा है कि सी जो कि समुद्र वाला, हालांकि ये सी का ही स्पेलिंग गलत लिख चुके हैं, समुद्र वाला जो होता है एस ई ए होता है, एस ई ओ लिखे हुए। खैर ये अलग मैटर है, थोड़ा अजीब सा लगता है ऐसे बात है, वो एक अलग मैटर है, लेकिन बात यह है कि इसके लिए उसका नाम नहीं पड़ा है, सी डोम का नाम जो है इसलिए नहीं पड़ा है कि वो सी ए सी ए वाला था इसलिए उसको बोलने के लिए सी बोल दिया, ऐसा नहीं। काउंटर डोम, ठीक है, काउंटर वर्ड के लिए जो है नॉर्मली वो रखा हुआ, सी फॉर काउंटर एक्चुअली, क्योंकि आप जब अच्छी तरह से जो उसका वेबसाइट है राफेल का एक्चुअली जो है, या उसका ऑफिशियल चैनल जो है यूट्यूब का, जो सबको आप अच्छी तरह से देखिएगा तो नॉर्मली आपको मालूम चलेगा। ये जो भी तकनीक एक्चुअली बना रहा है, ये जो टेक्नोलॉजी बनाता है वो सी रैम पे आधारित एक तरह से रहता है, जो इंस्पायर्ड रहता है, जिसको एक तरह से counter rocket artillery and mortars, ठीक है, इसके लिए रहा करता है। इसलिए वो काउंटर करने के लिए सी वर्ड का जो है कई जगह पे प्रयोग करता है, कई सारे अलग अलग टेक्नोलॉजी में इसको जो है प्रयोग किया जाता है, ठीक। उस समुद्र में एक्चुअली उसको जो है रक्षा करने के लिए जो उसको इंस्टॉल जरूर किया गया है, लेकिन उसका नाम इसलिए जो है सी नहीं रखा हुआ, ठीक है, वो काउंटर के वजह से सी रखा हुआ है। और इस जो डिजाइन किए गए हैं सी डोम जो एक्चुअली वो समुद्री एरिया को जो नॉर्मली सुरक्षित करने के लिए किए हुए। और ऐसा भी नहीं कि उसमें भी कोई ऐसा नहीं कि बाहर से कोई जो है गुंबद वगैरह ऐसा कुछ लगा हुआ, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। वो बताए थे ना हम आपको जो उस एरिया को एक्चुअली वो एक तरह से प्रोटेक्ट करता है, इसलिए इसका जो है नाम इस तरह का जो है रखा हुआ। और ये उसका नाम जो है अपने से मनगढ़ंत जो है वो सी एक्चुअली रख दिए। वो तो अच्छा है कोई आसपास में कोई लड़की नहीं दिख रही थी एक्चुअली जो है, वरना लड़की दिखते रहती तो बोल देती कि उस बकलोलिया के चक्कर में एक्चुअली जो है इसका सी रखा गया, ही नहीं रखा हुआ था, ही नहीं सी रखा हुआ, सी रखा हुआ, सी सी बोलना था तो ऐसे नहीं बोल करके ये सी बोल दिया। हद है एक्चुअली जो, ठीक है। अजीब अजीब जानकारियां देते रहते हैं, कभी सीबीएसई वाले को तो कभी इसको बकलोलिया तो कभी वो, यही सब कुछ का कुछ मजाक करके नॉर्मली जो है ये अजीब सा। सभी बोर्ड अच्छे होते हैं, चाहे वो स्टेट बोर्ड हो, चाहे सीबीएसई बोर्ड हो, चाहे आईसीएसई बोर्ड हो, जो भी बोर्ड है सभी बोर्ड अच्छे रहा करते हैं। चाहे वो स्टेट बोर्ड में यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, झारखंड बोर्ड हो, महाराष्ट्र बोर्ड हो, कर्नाटका बोर्ड हो, पंजाब बोर्ड हो, जो भी बोर्ड, सभी बोर्ड एक्चुअली अच्छा रहता है। आप जिस भी बोर्ड के हैं एक्चुअली अपने आप में अच्छा महसूस करिए एक्चुअली, ठीक है। हमारा भी कुछ हिस्सा जो है एक्चुअली स्टेट बोर्ड से एक्चुअली गुजरा है, कुछ हिस्सा जो है सीबीएसई बोर्ड से गुजरा है, लेकिन हम मानते हैं कि सभी बोर्ड अच्छे रहते हैं, इसलिए आप अच्छा महसूस करिए अपने आप को जो है, चाहे आप जिस बोर्ड को एक्चुअली। मिसकॉन्सेप्शन फैलाया जा रहा है एक्चुअली जो है ना, ठीक है, साइंस पे आधारित जो है, टेक्निकल चीज़ों पर आधारित जो, ये बहुत ही गलत चीज़ है एक्चुअली। मजाक का ढाल बना करके, कॉमेडी का ढाल बना करके जो है, अजीब अजीब वर्ड का ढाल बना करके ये जो गलत जानकारी जो पेश किया जा रहा है, ये गलत चीज़ है, ठीक है। कॉमेडी करना उसका अलग प्लेटफॉर्म है, कोई बात नहीं, वो अच्छी चीज़ है, लेकिन वो उसका अलग प्लेटफॉर्म है। लेकिन यहाँ पे जो लोग आते हैं, ठीक है, इनको देखने जो है वो सीखने के पर्पज से रहता है, और कई सारे स्टूडेंट के लिए कितना गंभीर मिस्टेक हो सकता है, समझिए क्या क्या तर्क दे करके जो है इसको सी पे एक्चुअली बैठा दिया, ठीक है। तो अजीब सा बात है। देखिए हम ये वीडियो जो बनाए एक्चुअली जो है, ठीक है, ये हम आपके लिए बनाए एक्चुअली, ठीक है, उन लोगों के लिए बना है जो थोड़ा जागरूक हुई, थोड़ा बातों को समझिए। ऐसे इंफॉर्मेशन को जो है आप अपने अंदर मत ठूंसते जाइए, कई जगह पे आपको प्रॉब्लम कर सकता है, खास करके वो वर्ग जो कंपटीशन देने वाले हैं उनके लिए काफी बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। चलो जो नॉलेज की दृष्टि से आते हैं वो देर सवेर जान भी लेंगे, लेकिन जो कॉम्पिटिशन देने वाले हैं, आप कॉम्पिटिशन में आप इससे गलत कर देते हैं, आपके कुछ मार्क्स जो है आपके जीवन के साथ खेल जाएगा एक्चुअली जो।
तो आप समझिए बातों को, ठीक है। हम व्यक्तिगत इनका विरोध नहीं कर रहे, पहले ये बात दिमाग पर है, हम व्यक्तिगत विरोध नहीं, हम आपके लिए एक्चुअली ये सब काम को जो है किए, ये जो किए एक्चुअली जानकारी हम आपको दे रहे हैं आपके लिए, और सब कुछ हम स्पष्ट पेश किए हैं, पूरे लॉजिक के साथ, साइंटिफिक तरीके के साथ पेश किए हैं। सोर्स हम आपको जो है एक तरह से बताएं, ये वाला सोर्स नहीं, ठीक है, हम आपको सोर्स बताएं एक्चुअली बात करते समय जो है कि क्या एक्चुअली रहा करता है, ठीक है। देख सकते हैं कैसे कैसे जानकारियां जो है इन लोग जो है एक तरह से दिए हुए रहते हैं, ठीक है। ऑल द बेस्ट, अपना बचाव रखिए, जैसे आप फेक न्यूज से बचाव रखते हैं, ठीक है, उसी तरह से गलत जानकारियों से बचाव रखिए, मिसकॉन्सेप्शन से बचाव रखिए। Thank you.